तो ये GAMING PC build सिर्फ मैंने बिल्ड किया है ट्वेंटी थाउजेंड में, वो भी RTX वाले Graphic card के साथ। अब आप लोग भी सुन के चौंक गए होंगे ना कि बीस हजार के GAMING PC के अंदर कैसे RTX वाले Graphic card लगाए। वैसे तो बीस हजार के बजट में कोई अच्छा GAMING PC build नहीं होता है, लेकिन मैं आपको बीस हजार रुपए में एक प्रॉपर GAMING PC build करके दूंगा, वो भी RTX वाले Graphic card के साथ, जिसमें आप सारे गेम्स को हाई सेटिंग पर खेल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप जी टी फाइव जैसा गेम हंड्रेड प्लस एफपीएस के ऊपर खेल सकते हो, वो भी वेरी हाई सेटिंग के ऊपर। सिर्फ जी टी फाइव नहीं, मैं आपको इस पीसी के ऊपर God of War, Valorant, Last of Us, ये सारे गेम्स मैं आपको वेरी हाई सेटिंग पर रन करके दिखाऊंगा। और यही नहीं, आप इस पीसी के ऊपर एंड्रॉइड गेम्स भी खेल पाओगे। For example Free Fire, BGMI, ये सारे गेम्स आप हंड्रेड प्लस एफपीएस के ऊपर खेल सकते हो। और ये जो आप वीडियो देख रहे हो ना, वो भी इसी पीसी से एडिट हुई है। तो सबसे पहले मैं आपको इस पीसी का सिस्टम स्पेक्स बता देता हूँ कि इस पीसी के अंदर कौन सा प्रोसेसर लगा है, कौन सा मदरबोर्ड लगा है, कौन सा रैम लगा है, वो सब कुछ मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। तो इस पीसी के अंदर प्रोसेसर लगा है i seven forty seven seventy, जो कि एक फोर्थ जनरेशन बेस्ड प्रोसेसर है। वहीं बात करें इस प्रोसेसर के अंदर आपको कितने कोर कितने थ्रेड देखने को मिलेंगे, तो इस प्रोसेसर के अंदर आपको फोर कोर एट थ्रेड देखने को मिलेंगे। वहीं अगर मैं इस प्रोसेसर के बेस फ्रिक्वेंसी के बारे में बात करूं तो इसका बेस फ्रिक्वेंसी है थ्री पॉइंट फोर जीरो गीगाहर्ट्ज और बूस्ट फ्रिक्वेंसी है थ्री पॉइंट नाइन जीरो गीगाहर्ट्ज। वहीं अगर आप इस प्रोसेसर को कंपेयर करते हो Ryzen three thirty two hundred G के साथ, तो आपको i seven forty seven seventy ज्यादा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। इवन अगर मैं आई सेवन फोर जेन को कंपेयर करूं आई थ्री टेन जेन के साथ, तो उससे आपको थोड़ा सा बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा आई थ्री टेन जेन। लगभग दोनों की परफॉर्मेंस सेम है। अब बात करते हैं आई सेवन फोर जनरेशन कौन से मदरबोर्ड सॉकेट को सपोर्ट करता है, तो ये सपोर्ट करता है एल जी ए ग्यारह पचास और इस प्रोसेसर का मदरबोर्ड भी आपको बहुत सस्ते में मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं ये प्रोसेसर आपको कितने रुपए में मिल जाएगा। अगर आप इस प्रोसेसर को ऑनलाइन परचेस करते हो तो ये आपको तीन हजार से साढ़े तीन हजार रुपए में आराम से मिल जाएगा। अगर आप इस प्रोसेसर को ऑफलाइन में परचेस करते हो तो आपको पच्चीस सौ में आराम से मिल जाएगा। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपने इस पीसी के अंदर यूज किया है वो है मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड मैंने यूज किया है कंसिस्टेंट का एच एट्टी वन मदरबोर्ड। वहीं अगर मैं इस मदरबोर्ड के फीचर्स के बारे में बात करूं तो इसके अंदर आपको दो डिस्प्ले पोर्ट देखने को मिल जाएंगे, एक एच डी एम आई एक वी जी ए। और आप इस मदरबोर्ड के अंदर gen three N V M E M dot two भी यूज कर पाओगे। वही बात करें इस मदरबोर्ड के अंदर आपको कितने रैम स्लॉट देखने को मिलेंगे, तो इस मदरबोर्ड के अंदर आपको दो रैम स्लॉट देखने को मिलेंगे। और ये motherboard D D R three RAM support करता है सोलह सौ मेगाहर्ट्ज तक की। और साथ में आपको इस मदरबोर्ड के अंदर पीछे एक सिक्सटीन स्लॉट देखने को मिलेगा। तो मतलब आप इस मदरबोर्ड के ऊपर जेन थ्री वाले Graphic card पेयर कर सकते हो। वही बात करें इस मदरबोर्ड के प्राइस के बारे में, तो ये मदरबोर्ड आपको दो से ढाई हजार रुपए में आराम से मिल जाएगा। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपने पीसी के अंदर यूज किया वो है रैम। तो रैम मैंने टोटल यूज किया sixteen GB, eight eight GB के दो स्टिक, जो कि सोलह सौ मेगाहर्ट्ज पर क्लॉक है, और ये D D R three RAM है। और आप लोग को भी मिनिमम आपको सोलह जीबी रैम यूज करना ही करना है। वही अगर मैं रैम के प्राइस के बारे में बात करूं तो single stick eight GB RAM आपको आठ सौ रुपए में मिल जाएगा। तो अगर आप दो रैम स्टिक परचेज करते हो एट एट जीबी की, तो आपको सोलह सौ रुपए में दो रैम पड़ जाएंगी। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपने पीसी के अंदर यूज किया वो है एस एस डी। तो एस एस डी मैंने यूज किया है कंसिस्टेंट की N V M E M dot two, जो कि दो सौ छप्पन जीबी की है, और ये N V M E gen three supported है। तो आपको ठीक ठाक रीड एंड राइट स्पीड मिल जाएगी और आपको मिनिमम आपको टू फिफ्टी सिक्स जीबी की एन वी एम ई बाय करना है, इससे नीचे नहीं बाय करना है। वहीं अगर मैं इसके एन वी एम ई के प्राइस के बारे में बात करूं, अगर आप इसका टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला वेरिएंट बाय करते हो तो ये आपको अठारह सौ से दो हजार रुपए के बीच में आराम से मिल जाएगा। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपने पीसी के अंदर यूज किया वो है एयर कूलर। अब जो भाई लोग सोच रहे हैं कि मैं स्टॉक कूलर से ही अपना काम चला लूंगा, तो ये गलती आप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि आजकल रूम टेम्परेचर ही चालीस से पैंतालीस डिग्री है, तो आपको एयर कूलर ही लेना पड़ेगा। अगर आप एयर कूलर नहीं लोगे तो आपको प्रोसेसर ओवर हीट होगा, ओवर हीट होने की वजह से आपका प्रोसेसर परफॉर्मेंस लूज करेगा।
और मैं आपको कुछ बजट एयर कूलर का बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग वहाँ से बाय कर सकते हो। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपने पीसी के अंदर यूज़ किया वो है पावर सप्लाई। तो पावर सप्लाई आपको बाय करना है कूलर मास्टर का 450 वाट वाला पावर सप्लाई और इस पीसी के लिए 450 वाट वाला पावर सप्लाई इनफ है। अगर आप फ्यूचर प्रूफ रहना चाहते हो तो आप बाय कर लो कूलर मास्टर का 550 वाट वाला पावर सप्लाई जो कि 80 प्लस बॉन्ड सर्टिफाइड है। और कूलर मास्टर के पावर सप्लाई थोड़े से महँगे ज़रूर होते हैं, लेकिन आपके पीसी कंपोनेंट को जल्दी खराब नहीं होने देते हैं। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपने पीसी यूज़ किया वो है Graphic card. तो Graphic card मैंने यूज़ किया है सेकंड हैंड में आर टी एक्स लेकिन आपको आर टी एक्स नहीं बाय करना है, क्योंकि इसके अंदर आपको छह जीबी वी रैम देखने को मिलता है। तो आपको बाय करना है R T X twenty sixty super और उसके अंदर आपको एट जीबी वी रैम का ऑप्शन देखने को मिलता है। अब बहुत सारे भाई लोग पूछेंगे, भाई सेकंड हैंड में Graphic card कहाँ से परचेस करें? तो आप लोग उसका टेंशन मत लीजिए, मैंने इसके ऊपर अलग से एक वीडियो बना दिया है कि कैसे second hand graphic card purchase करें। तो उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपने पीसी के अंदर यूज़ किया वो है कैबिनेट। तो कैबिनेट मैंने यूज़ किया है एंटेक का ए एक्स ट्वेंटी एलाइट। बाकी आप चाहो तो कोई दूसरा भी कैबिनेट बाय कर सकते हो, ज़रूर नहीं कि आप यही कैबिनेट बाय करो। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप कोई अच्छा कैबिनेट भी बाय कर सकते हो, अगर आपका बजट कम है तो आप बजट सीरीज़ का भी कैबिनेट यूज़ कर सकते हो। तो मैं कुछ बढ़िया बजट सीरीज़ के कैबिनेट का बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग वहाँ से बाय कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारा pc build कंप्लीट हो जाता है। अब आप में से कई सारे लोगों को pc build करना नहीं आता होगा, विंडोज़ इंस्टॉल करना नहीं आता होगा, तो मैं आपके लिए एक सेलर लाया हूँ, वो आपको प्रॉपर pc build करके देंगे, इवन विंडो भी इंस्टॉल करके देंगे। तो जब आपका पीसी आपके घर पे डिलीवर हो जाएगा तो आपको सिर्फ़ अपना पीसी यूज़ करना रहेगा, ये नहीं टेंशन रहेगा कि आपको अपना pc build करना पड़ेगा, विंडो इंस्टॉल करना पड़ेगा, सिर्फ़ आपको अपना पीसी यूज़ करना रहेगा। तो अब मैं आपको बता दूँ इस सेलर का नाम क्या है, बहुत देर से मैंने सस्पेंस क्रिएट करके रखा है। तो इस सेलर का नेम है Gamer's Paradise और इनका एक शॉप भी है दिल्ली में Gamer's Paradise नाम का, और मैंने इनका शॉप का एड्रेस भी आपको स्क्रीन पर शो कर दे रहा हूँ। तो जो बंदे इस वीडियो को दिल्ली से देख रहे हो तो आप जाके खुद वहाँ से डायरेक्टली आप पीसी बाय कर सकते हो, और जो बंदे इस वीडियो को अदर स्टेट से देख रहे हो तो आप इसको कुरियर करवा सकते हो ऑल इंडिया में कहीं पर भी। पीसी ऑर्डर करने के लिए सिंपली आपको इनके व्हाट्सएप पे आपको मैसेज कर देना है या फिर आप कॉल भी कर सकते हो। और रही बात पेमेंट की, आप चाहे तो अपना पीसी कैश ऑन डिलीवरी पर भी ऑर्डर कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, तभी वो आपका पीसी कुरियर के लिए रेडी करेंगे। और आप चाहे तो डायरेक्टली फुल कैश भी पे कर सकते हो। और मेक श्योर कि आपको अपना प्रॉपर एड्रेस और नाम सब कुछ अच्छे से टाइप करके उनके व्हाट्सएप पर भेज देना है। और हाँ, मैं आपको एक चीज़ तो बताने भूल गया, गेमर पैराडाइज वालों का एक WhatsApp group भी है जहाँ पर आपको सेकंड हैंड पीसी मिलते हैं, सेकंड हैंड Graphic card भी मिलते हैं, और वो भी यार बहुत चीप प्राइस में। तो इस ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलना। और जो आपका पीसी वो एक हफ्ते में डिलीवर हो जाएगा आपके घर पे।
A few moments later.
तो यार अभी यहाँ पर मैंने अपने पीसी को ऑन कर लिया है और यार लुक वाइज हमारा पीसी बहुत ज्यादा खतरनाक दिख रहा है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना आप लोग को कैसा लग रहा है ये वाला पीसी। तो सबसे पहले इस पीसी का सिस्टम स्पेक चेक कर लेते हैं, क्योंकि यही एक सच्ची यूट्यूबर की पहचान होती है। तो यहाँ पर आप लोग मेरा सिस्टम स्पेक देख सकते हो। तो यार वही सेम प्रोसेसर लगा है i seven forty seven seventy, जो कि मैंने वो स्टार्टिंग में ही बता दिया था, और रैम भी सोलह जीबी रैम लगी है। लगे हाथ मैं आपको इस पीसी का Graphic card भी दिखा दे रहा हूँ। तो इसके अंदर लगा है जी फोर्स का आर टी एक्स ट्वेंटी सिक्सटी, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। तो अब मैं इस पीसी को रन करने वाला हूँ बेंचमार्क टेस्ट। तो जो सबसे पहला टेस्ट मैंने इस पीसी को रन किया वो है सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री, और सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री का स्कोर आपके सामने है। तो सिंगल कोर स्कोर है नाइन सिक्स नाइन और मल्टी कोर स्कोर है फोर वन वन फाइव और आप इसके प्रोसेसर के स्कोर को कंपेयर कर सकते हो अदर प्रोसेसर के स्कोर के साथ। इससे आपको पता चल जाएगा कौन सा प्रोसेसर आपको बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर रहा है। तो अब आप लोग इस पीसी का Graphic card स्कोर भी देख लो। तो Graphic card का स्कोर चेक करने के लिए मैंने सॉफ्टवेयर यूज़ किया था थ्री टाइम स्पाई का। और थ्री टाइम स्पाई का स्कोर आपके सामने है। और आप इसके Graphic card के स्कोर को कंपेयर कर सकते हो अदर Graphic card के स्कोर के साथ। इससे आपको पता चलेगा कौन सा Graphic card आपको बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। तो अब हम इस पीसी के ऊपर टेस्ट करने वाले हैं एडिटिंग टेस्ट और एडिटिंग के लिए मैंने सॉफ्टवेयर यूज़ किया है फिल्मोरा ट्वेल्व का। और इसके टाइमलाइन पर फोर के सिक्सटी एफपीएस की फुटेज है। वही बात करें एडिटिंग में मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा इस पीसी के साथ में। अगर आप इसके टाइमलाइन के फुटेज को रेंडर करके एडिट करोगे, तब तो आपको एक भी बूंद लैग देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप टाइमलाइन को बिना रेंडर के बिना एडिट करते हो, तब आपको लैग देखने को मिलेगा। तो आप इस पीसी के ऊपर फोर के सिक्सटी एफपीएस की एडिटिंग कर पाओगे, लेकिन नॉर्मल वाली। अगर आप ज़्यादा हैवी एडिटिंग करोगे, तब आपको लैग देखने को मिलेगा। वहीं अगर आप टेन की एडिटिंग करना चाहते हो इस पीसी के ऊपर, तब तो आप आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, एकदम स्मूथ एडिटिंग कर पाओगे। तो इसके बाद मैंने इस पीसी के ऊपर टेस्ट किया फोटोशॉप और यार फोटोशॉप के अंदर आपको एक भी बूंद लैग या फिर स्टटर देखने को नहीं मिलेगा। बिल्कुल आप स्मूथ तरीके से अपने फोटोज को एडिट कर पाओगे। तो अगर आप इस पीसी के ऊपर फोटोशॉप जैसा सॉफ्टवेयर यूज़ करना चाहते हो तो वो भी आप आराम से यूज़ कर सकते हो। तो अब मैं इस पीसी के ऊपर टेस्ट करने वाला हूँ गेमिंग टेस्ट जिसका आप लोग इतनी देर से वेट कर रहे हो। तो जो सबसे पहले गेम मैं टेस्ट करने वाला हूँ, वो एक एंड्रॉइड गेम होने वाला है। तो वो गेम है फ्री फायर तो इस गेम को मैंने रन किया है टेन स्टैंडर्ड सेटिंग पर। वही बात करूँ, इस गेम को मैंने कौन से एमुलेटर के ऊपर रन किया हूँ तो मैंने इसको रन किया है BlueStacks five Android eleven sixty four bit लगे हाथ आप लोग मेरे एमुलेटर का सेटिंग भी देख लो। तो अभी यहाँ पर मैंने गेम को स्टार्ट कर दिया है और स्टार्टिंग में हमें हंड्रेड प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं। अभी नीचे उतरते हैं, फिर देखते हैं हमें कितने एफपीएस देखने को मिलते हैं। और यार नीचे उतरने के बाद भी हमें हंड्रेड एफपीएस देखने को मिल रहे हैं इस गेम में। बिल्कुल भी आपको लैग या स्टटर देखने को नहीं मिलेगा इस गेम के अंदर आपको। तो अगर आप इस पीसी के ऊपर एंड्रॉइड गेम्स खेलना चाहते हो तो वो भी आप आराम से खेल सकते हो, वो भी अच्छे खासे एफपीएस के साथ। तो नेक्स्ट गेम में रन करने वाला हूँ, वो है माइनक्राफ्ट और माइनक्राफ्ट को मैंने रन किया है आरटीएक्स वाले शेडर्स के साथ में। और यार आरटीएक्स वाले शेडर्स लगने के बावजूद भी हमें हंड्रेड प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं इस गेम के अंदर। और बिल्कुल भी आपको इस गेम के अंदर लैग या फिर स्टटर देखने को नहीं मिलेगा। बिल्कुल स्मूथ गेम प्ले है, एकदम मक्खन के तरीके से। तो अगर आप इस पीसी के साथ में माइनक्राफ्ट खेलना चाहते हो, वो भी आरटीएक्स वाले शेडर्स के साथ में तो आप आराम से खेल सकते हो। तो नेक्स्ट गेम मैं रन करने वाला हूँ, वो है वैलोरेंट और इस गेम को मैंने रन किया है टेन मीडियम सेटिंग पर। और इस गेम के अंदर हमें वन नाइनटी प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं और हमें बिल्कुल भी इस गेम के अंदर लैग या स्टटर देखने को नहीं मिल रहा है। तो अगर आप ये पीसी वैलोरेंट खेलने के लिए बाय कर रहे हो तो आप बिल्कुल इस पीसी के साथ में जाओ, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो नेक्स्ट गेम मैं रन करने वाला हूँ, वो है गॉड ऑफ़ वॉर इस गेम को मैंने रन किया है टेन अल्ट्रा और हाई सेटिंग के मिक्सचर पर और डीएलएसएस को कर दिया है क्वालिटी पर। तो इस गेम के अंदर हमें आराम से पचास से साठ एफपीएस देखने को मिल रहे हैं। बिल्कुल भी इस गेम के अंदर आपको लैग या स्टटर देखने को नहीं मिलेगा। इवन कभी कभी हमारे गेम का एफपीएस सेवेंटी प्लस एफपीएस भी चले जा रहा है। इसके बाद मैंने अपना गेम का ग्राफिक चेंज करके हाई पे कर दिया है और जैसे मैंने गेम का सेटिंग चेंज करके हाई सेटिंग पे कर दिया, इसके बाद हमें 90 प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं। तो अगर आप इस पीसी के ऊपर गॉड ऑफ़ वॉर जैसा गेम खेलना चाहते हो तो वो भी आप आराम से खेल सकते हो। नेक्स्ट गेम मैं रन करने वाला हूँ, वो है लास्ट ऑफ़ अस और इस गेम को मैंने रन किया है टेन मीडियम सेटिंग पर। और मीडियम सेटिंग पर ही इस गेम ने मेरे Graphic card का पूरा छह जीबी वी रैम कंज्यूम कर लिया है। तो इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ, आप लोग R T twenty sixty super buy करना, उसके अंदर आपको एट जीबी रैम मिलता है। तो अभी यहाँ पर मैंने गेम को रन कर दिया है और ये गेम बहुत ज़्यादा ग्राफिकल डिमांडिंग गेम है। अच्छे से अच्छे पीसी की टट्टी निकल जाती है इस गेम को रन करने में। वही बात करें इस गेम के अंदर हमें कितने एफपीएस देखने को मिल रहे हैं तो इस गेम के अंदर हमें फिफ्टी प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं। और इस गेम के अंदर हमें बिल्कुल भी लैग देखने को नहीं मिल रहा है इस गेम के अंदर। और इसके बाद मैंने इस गेम का ग्राफिक सेटिंग चेंज करके टेन वेरी लो सेटिंग पे कर दिया है। और जैसे मैंने इस गेम का ग्राफिक सेटिंग चेंज किया, उसके बाद हमें इस गेम के अंदर 75 प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं। तो अगर आप इस पीसी के ऊपर लास्ट ऑफ़ अस जैसा गेम खेलना चाहते हो तो वो भी आप आराम से खेल सकते हो इस पीसी के ऊपर। तो नेक्स्ट गेम में रन करने वाला हूँ, वो है जी टी और इस गेम को मैं रन करने वाला हूँ टेन वेरी हाई सेटिंग पर। साथ में मैंने इसका एडवांस ग्राफिक्स भी ऑन किया है। तो अभी यहाँ पर मैंने गेम को स्टार्ट कर दिया है और इस गेम के अंदर हमें आराम से 90 प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं और बिल्कुल भी लैग या फिर देखने को नहीं मिल रहा है इस गेम के अंदर। तो अगर आप जी जैसा गेम खेलना चाहते हो तो वो भी आप आराम से खेल सकते हो। तो यहाँ पर हमारा गेमिंग टेस्ट हो जाता है कंप्लीट। तो अब बात करते हैं क्या आपको ये pc build करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो मेरी मानो तो आपको ये pc build नहीं करना चाहिए, क्योंकि यार ये आउटडेटेड pc है और आप इस pc के ऊपर ज़्यादा कुछ अपग्रेड भी नहीं कर पाओगे और ना ही आप इस pc के ऊपर विंडोज़ इलेवन यूज़ कर पाओगे। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इस pc के ऊपर पैसा ना वेस्ट करके आप लोग बाय करो I three ten generation वाला pc, और वो pc आपके लिए लेटेस्ट भी रहेगा और आप उसके ऊपर विंडोज़ इलेवन भी यूज़ कर पाओगे। इवन आप उस pc को फ्यूचर में अपग्रेड भी कर पाओगे। अब बात करते हैं किन लोगों को i7 वाला प्रोसेसर बाय करना चाहिए। अगर आपके पास कोई ओल्ड pc है I three four gen base, तो आप उसके प्रोसेसर को अपग्रेड करके i7 four जेन पे कर सकते हो और आपका काम भी सस्ते में हो जाएगा। सो होप करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। अगर आपने अभी तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं लाइक कर लो और चैनल को अभी तक अपने सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इस तरह से इंटरेस्टिंग कंटेंट लाता रहता हूँ। अगर आपको फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप मेरे को Instagram पर पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मेरा इंस्टा आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तब तक के लिए टाटा गुड बाय, मिलते हैं और किसी वीडियो के साथ।